नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी कटोरी वाले ब्लाउज की कटिंग एंड स्टिचिंग। जैसे आप लोग पूछ रहे हैं कटोरी वाले ब्लाउज की कटिंग बताइए, तो देखिए कोशिश करूंगी आपको आसान और सरल तरीके से बताने के लिए। लेकिन अगर आप नए हैं तो आप इसी तरीके से काटिए, क्योंकि जब नए लोग होते हैं उनको थोड़ी दिक्कत आती है, लेकिन जब आप काटते रहोगे फिर आपको थोड़ा सा सरल लगेगा। तो देखिए जैसे हमारा साड़ी का कपड़ा है तो सबसे पहले हम अस्तर या जैसे भी हमारा कपड़ा है उसके ऊपर कटिंग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे अगर अस्तर वाला काटेंगे तो आप इस तरीके से पहले कपड़े को डबल कीजिए। या आपका प्लेन कपड़ा है फिर भी आप उसको ऐसे ही डबल करना। अब देखिए सबसे पहले हमें नाप लेना है। इस तरीके से हम ब्लाउज को अच्छे से खोल के रखेंगे, क्योंकि ब्लाउज खोल के नहीं रखोगे तो फिर बोलोगे टाइट हो गया हमारा ब्लाउज, हमने गुंजाइश ली थी। तो देखिए यहाँ पे इसकी जो चेस्ट है वो है बीस, यानी कि पीछे का बीस है तो आगे का भी बीस होगा, तो चालीस चेस्ट है। अब यहाँ पे देखिए हमें ऐसे करके लंबाई लेनी है, तो यहाँ पे इसकी लंबाई है तेरह इंच। अब देखिए यहाँ पे इसके जो शोल्डर हैं इस तरीके से अच्छे से ग्यारह इंच के शोल्डर हैं। और देखिए कुछ भी अगर आपको लगे समझ में नहीं आए तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अब देखिए जैसे हमारी लंबाई पीछे की पल्लर की थी वो तेरह इंच की थी, तो हम यहाँ पे लंबाई ले लेंगे चौदह इंच। चौदह इंच लंबाई ले ली। और यहाँ पे शोल्डर जैसे ग्यारह इंच के थे तो साढ़े पाँच इंच ये हो गए शोल्डर। अब यहाँ पे हमें आरोमल लेनी है, वो चेस्ट के हिसाब से लेनी है, छः इंच के आरोमल। अब जैसे यहाँ पे हमारा गला है डीप तो हमने साढ़े पाँच इंच के शोल्डर लिए, चेस्ट है हैवी तो हमने आरोमल लिए छः इंच के। अब यहाँ पे हमारा जो फिटिंग का निशान आएगा वो आएगा दस इंच पे। जैसे आपने पीछे का पल्लर इस तरीके से नापा बीस इंच, अब इसका ऐसे आधा करेंगे तो चेस्ट का दस इंच आएगा। अब आप यहाँ पे अपनी गुंजाइश ले लीजिए, एक इंच या डेढ़ इंच, आप जितनी भी गुंजाइश लेना चाहें। गुंजाइश हमेशा आपको ज़्यादा ही लेनी है, डेढ़ इंच लेनी है, क्योंकि नए लोग हैं तो वो थोड़ा सा नाप लेने में मिस्टेक कर देते हैं। अब यहाँ पे देखिए आधा इंच लेना है आरोमल, यहाँ पे आधा इंच और गोलाई का निशान लगाना है। अब देखिए जो नए लोग हैं वो गले की चौड़ाई दो इंच लें। अब गले की लंबाई आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, दस इंच भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे हम ऐसे गले की लंबाई का निशान, और उसके बाद देखिए अगर आप गोलाई में यहाँ पे थोड़ा सा चौड़ाई करना चाहें तो इस तरीके से चौड़ाई कर लें, लेकिन अगर आप नहीं हैं तो इस तरीके से ही कटिंग कीजिए, क्योंकि पट्टी लगाने के बाद जैसे अंदर वाली पट्टी लगा रहे हैं या पाइपिंग लगा रहे हैं तो गला फैलता है, तो इसलिए आपको ज़्यादा चौड़ाई नहीं रखनी है। नहीं है आप तो थोड़ी मिस्टेक हो जाती है। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से भी बना सकते हैं, और यहाँ पे आप चौड़ाई रखना चाहें, डोरी लगाना चाहें तो इस तरीके से भी बना सकते हैं। तो ये तो हो गया हमारा पीछे का पल्ला। अब देखिए यहाँ पे जैसे प्लेट, तो हमारे जैसे यहाँ पे दस इंच आ रहा है तो यहाँ पे पाँच इंच पे एक निशान लगा लेंगे प्लेट का, और इसकी लंबाई रखेंगे प्लेट की हम चार इंच। अब देखिए सबसे पहले हमें पीछे के पल्लर की कटिंग करनी है।
देखिए पीछे का पल्लर हो गया। अब हम क्या करेंगे, जैसे अगर हम कहीं से भी कपड़ा लेके आएंगे तो वो कपड़ा एक मीटर का मिलेगा या अस्सी सेंटीमीटर। अगर आप थान में से कटवाएंगे तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, लेकिन अगर आप दूसरे के ब्लाउज से लेंगे तो वो तो उतना ही कपड़ा देगा जितना ब्लाउज बनता है। टेलर अस्सी सेंटीमीटर में बनाता है या फिर एक मीटर में। तो पहले आपको पीछे का पल्लर निकालना है, तो कपड़े को बचाते हुए ही कटिंग करनी है। अगर आप दूसरे के ब्लाउज से लेंगे तो उसके लिए आपको एक पेपर लेना पड़ेगा या कोई सिंपल सा कपड़ा लेना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे एक सिंपल कपड़ा लिया है क्योंकि आपको अच्छे से समझ में आना चाहिए, पेपर पे शायद आपको दिखाई ना देगा। तो देखिए मेरे पास यहाँ पे अस्तर का टुकड़ा था तो मैंने इसको ही ले लिया। तो देखिए यहाँ पे हम इसको ऐसे करके अच्छे से, अब देखिए हमें इसी के बराबर कटिंग करनी है, लेकिन गले की कटिंग नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पे हमें थोड़ी लंबाई बढ़ानी है, डेढ़ इंच, डेढ़ इंच या दो इंच भी बढ़ा सकते हैं। दो इंच लेके चलिए, क्योंकि थोड़ी लंबाई ज़्यादा हो जाएगी तो उसको हम छोटा कर सकते हैं, और अगर लंबाई कम हो गई तो उसको थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। अब देखिए आप लोगों के कहने पे मैं ये वीडियो बना रही हूँ और आप प्लीज़ मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। देखिए यहाँ पे हमारे आरोमल की भी कटिंग हो गई है पीछे के बराबर, और अब हम इसको हटा देंगे, पीछे को कलर है उसको हटा देंगे। अब यहाँ पे देखिए हमें गले की चौड़ाई दो इंच लेनी है, गले की लंबाई सात इंच की होनी चाहिए। कटोरी वाला ब्लाउज या डबल कटोरी का बनाएंगे तो हम गले की लंबाई थोड़ी ज़्यादा ही रखेंगे, सात इंच साढ़े सात इंच, क्योंकि इसमें जब भी फिटिंग अच्छी आती है। अब देखिए यहाँ पे गले का निशान, अब यहाँ पे हम आधा इंच इस तरीके से कटिंग करेंगे यहीं तलक, क्योंकि यहाँ पे तो हम प्लेट नहीं डालेंगे, बस हमें यहीं तलक करनी है। अब यहाँ पे हम अपने तीरे का निशान लगाएंगे, तो तीरे का निशान हम यहाँ पे लगाएंगे तेरह इंच पे। अब देखिए अब आप एक सवाल करेंगे कि पीछे का पल्ला तेरह इंच का था और यहाँ पे भी तेरह इंच का निशान है, लेकिन पीछे का पल्ला तेरह इंच का था, आगे का पल्ला हमें ज्यादा लेना है, क्योंकि इसमें जब हम सिलाई लगाएंगे तीरे के ऊपर तो ये छोटा हो जाएगा। तो जैसे मैं आपको बताती हूँ उसी तरीके से कीजिए कटिंग, कुछ बातें समझने की होती हैं। तो यहाँ पे देखिए तेरह इंच पे मैंने ये निशान लगा लिया है। अब यहाँ पे एक इंच लेंगे। अगर आप यहाँ पे बारह इंच पे निशान लगाएंगे तीरे का तो ऊपर की साइड कटोरी जाएगी या तीरा होगा, तीरा वाला ब्लाउज भी सिलेंगे तो वो भी ऊपर की साइड ही चढ़ेगा। तो आपको निशान तेरह इंच पे ही लगाना है। तो देखिए यहाँ पे हम इस तरीके से तीरे की कटिंग कर लेंगे पहले, ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से। और देखिए मैंने हर तरीके से आपको समझाया है, तो आप प्लीज़ पहले चैनल में ज़रूर देखें। अब देखिए जैसे मैंने डबल कटोरी वाले ब्लाउज की भी कटिंग पहले डाली है, स्टिचिंग डाली है, तो आप प्लीज़ पहले चैनल में ज़रूर देखें। ये वीडियो के नीचे हमारे चैनल का नाम आ रहा है Tailoring in Hindi चैनल, तो आप प्लीज़ उस पर क्लिक कीजिए। उसके बाद फिर ऊपर लिख के आएगा वीडियो, फिर आप उस पर क्लिक कीजिए तो पूरा चैनल आ जाएगा। तो मैंने आसान और सरल तरीके से बताया, तो आप प्लीज़ पहले पूरा चैनल देखें और अच्छे से समझें। फिर भी आपके समझ में ना आए तो प्लीज़ नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, तो फिर मैं कोशिश करूंगी आपको और नए तरीके से समझाने की। तो देखिए यहाँ पे हम गले की कटिंग कर लेंगे। अब देखिए जैसे हमने अस्तर लिया है तो इसको आप संभाल के रखें। जब भी आप 40 चेस्ट की या 36 चेस्ट की या 38 चेस्ट की कटिंग करें तो आप इसको ही रख के थोड़ा कम ज़्यादा करना पड़ेगा आपको, थोड़ी गुंजाइश आपको कम लेनी है 38 चेस्ट में, और बाकी आप इसको ही रख के कटिंग कर लें, क्योंकि इसी तरीके से हम पेपर पर कटिंग करके रख लेते हैं। जब भी 40 चेस्ट का ब्लाउज बनाना है तो इसी को रख के हम कटिंग करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमें 10 इंच, 10.5 इंच निकालेंगे, आधा इंच हमारा यहाँ पे सिलाई में चला जाएगा, तो 10.5 इंच ले लिया। तो ये हमारा फिटिंग का कपड़ा है। अब हम क्या करेंगे, 10.5 इंच को मतलब आधा इंच छोड़ के 10 इंच रखेंगे। तो इसको हम 10 इंच को 3 भागों में बांटेंगे। दो भाग की तो कटोरी बनाएंगे, एक भाग हम यहाँ पे तीरा रखेंगे। तो देखिए हम यहाँ पे 3 इंच का तो तीरा रखेंगे, क्योंकि कटोरी थोड़ी बड़ी हो जाएगी तो वो हमारी फिटिंग में आ जाएगी। अगर कटोरी छोटी हो गई तो वो हमारी फिटिंग में नहीं आएगी, एकदम ब्लाउज पूरा खराब ही हो जाएगा। तो इसलिए आपको थोड़ी कटोरी पे ध्यान देना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने यहाँ पे 3 इंच पे निशान लगा दिया तीरे का, और यहाँ पे हमारा 7.5 इंच है कपड़ा, तो काफी है। आधा एक इंच अगर हमारा थोड़ा कपड़ा ज्यादा हो रहा है तो वो हम कटोरी में ले लें, क्योंकि कटोरी थोड़ी बड़ी रहेगी तो फिटिंग में आ जाएगी, छोटी हो जाएगी तो वो खराब हो जाएगी। तो देखिए अब हम यहाँ पे एक निशान लगाएंगे 5.5 इंच पे। अगर आप 5.5 इंच पे निशान न लगाएं तो आप इसको ऐसे भी निशान लगा सकते हैं 6 इंच पे भी, क्योंकि इसका शेप सही से आना चाहिए, कटोरी का शेप अच्छे से आना चाहिए। क्योंकि मैं आपको ज़्यादा घुमा फिरा के नहीं बताऊंगी कि आप 5 इंच पे निशान लगाएं या 4 इंच पे, ऐसा कुछ नहीं है। आप अपने हिसाब से भी लगा सकते हैं निशान, क्योंकि कटोरी का शेप सही से आना चाहिए। अब देखिए यहाँ पे ये कटिंग हो गई। अब हमें क्या करना है, इसको हम आसान और सरल तरीके से बता रहे हैं। देखिए इसको हम ऐसे करके डबल करके और कटिंग कर लेंगे बीच में। अब देखिए इसको हम सीधा कर देंगे। अब हमें ध्यान रखना है कि ये हमारा नीचे का है और ये हमारा ऊपर का है। अब देखिए कपड़े पे हमें ध्यान से कटिंग करनी है। अब ये तो हमारा पीछे का निकल आया है, अब हम आगे का निकालेंगे।
अब देखिए यहाँ पे हमारा एक थोड़ा सा गोलाई में कटिंग है, क्योंकि यहाँ पे हमने जो पीछे का पल्ला निकाला था, तो ये देखिए ऊपर का जो पार्ट है इसको ऐसे रखेंगे हम ऊपर के पार्ट को। अब देखिए इसमें हमें क्या करना है, यहाँ पे हम थोड़ा सा आधा इंच लेंगे बस सिलाई के लिए, और बाकी हमें ऐसे करके ही कटिंग करनी है इस तरीके से। आधा इंच ही लेंगे बस सिलाई के लिए। और नीचे की साइड देखिए हम क्या करेंगे, थोड़ी सी यहाँ पे हमें गोलाई का ध्यान रखना है, तो हम यहाँ पे रखेंगे एक इंच। इस तरीके से भी ले सकते हैं आप एक इंच। एक इंच हमने यहाँ पे ले लिया। अब देखिए इसको थोड़ा सा ज़्यादा हमें गोलाई नहीं देनी है, बस थोड़ा सा ही देना है, क्योंकि अगर हम ज़्यादा गोलाई देंगे तो यहाँ पे चौंच सी निकल आएगी, एकदम पप ज़्यादा ही हो जाएगा। तो एकदम हमें थोड़ा सा ही हल्का सा इस तरीके से गोलाई में कटिंग करनी है। देखिए दिखाई दे रहा है ना, यहाँ पे एक इंच है, लेकिन हमने इसको कम करते हुए ऐसे आधा इंच ही रखा है। यहाँ पे यहाँ पे जो कुन्नी है वो आधा इंच ही है यहाँ पे। अब देखिए ये ऊपर का पार्ट है। अब देखिए इस तरीके से देखिए यहाँ पे हमारा आधा इंच है और यहाँ पे एक इंच है, और हमने एकदम सिंपल गोलाई में कटिंग की है, ज़्यादा गोलाई नहीं है, एकदम सिंपल है। ऊपर का हो गया। अब हम यहाँ पे तीरा है जो नीचे का उसको निकालेंगे। तो देखिए ये हमारा नीचे का तीरा है, तो यहाँ पे रख लेंगे इसको। एक इंच इसको हम थोड़ा छोटा ही काटेंगे, क्योंकि प्लेट डालेंगे ना, एक इंच छोटा ही रखना है, ज़्यादा छोटा ना करें, एक इंच ही छोटा रखें। तो ये नीचे का हो गया, ये नीचे का हो गया। अब हमें ये जो नीचे का पार्ट है कटोरी का, ये नीचे का तीरा है। अब देखिए इसको हम ऐसे रखेंगे, तो हमें यहाँ पे लेना है, यहाँ पे भी हमें एक इंच ही लेना है, नीचे की साइड भी हम एक इंच लेंगे, ज़्यादा नहीं लेना। लेकिन हम यहाँ पे ज़्यादा लेंगे, यहाँ पे हमें पप के लिए चाहिए चौड़ाई में, तो एक इंच हमें यहाँ पे लेना है चौड़ाई में, एक इंच यहाँ पे, एक इंच यहाँ पे, क्योंकि इसमें नीचे पप आएगा ना, प्लेट डालनी है। और बाकी हम इसको ऐसे ही कटिंग कर लेंगे। एक इंच नीचे की साइड लिया है हमने। और देखिए ये हमारा बगली का है और ये हुक वाली पट्टी है, जो छोटी है वो हुक वाली पट्टी है, इसमें हमें ध्यान देना है। देखिए बाकी ये सिंपल है, ज़्यादा इसको सिलना भी कठिन नहीं है और इसकी फिटिंग भी बहुत अच्छी आती है। अब देखिए जैसे हमारी यहाँ पे कटिंग है, उसको थोड़ा सा गोलाई में ही कटिंग कर लेंगे, हल्की सी गोलाई है, एकदम सीधा नहीं है। अब इसके बाद देखिए हमारी नीचे की जो यहाँ पे जो कटिंग है वो भी हमारी ये सीधी है, जैसे नीचे की है उसी तरीके से है, लेकिन हमने यहाँ पे एक इंच ज़्यादा लिया है, एक इंच यहाँ पे लिया है, क्योंकि इसको जब हम ऐसे डबल करके प्लेट डालेंगे पहले यहाँ पे, तो डबल करके हमें एक इंच लेते हुए इसको कम करते हुए ऐसे प्लेट डालनी है इस तरीके से। तो इसकी स्टिचिंग भी मैं आपको ज़रूर बताऊंगी, लेकिन आप मेरी इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, तो जो भी मिस्टेक होगी वो मैं दूर करूंगी। तो देखिए, लेकिन आपको यहाँ पे भी एक ध्यान देना है, ये हुक वाला है जो कम है वो हुक वाला है, और यहाँ पे हुक वाला है, और यहाँ पे चौड़ाई ज़्यादा है वो हमारा बगली की साइड है। तो देखिए इस तरीके से आप इसको ध्यान रखें इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, जो एक तीरा और रह गया बगली वाला, ये देखिए बगली का तीरा है, इसको भी रख लेंगे, क्योंकि इसमें से बाजू भी निकालनी है ना, तो इसको भी हमें थोड़ा सा ध्यान से ही रखना है कि बाजू भी आ जाए। इस तरीके से रख सकते हैं, और यहाँ पे बाजू आ जाएगी, इस तरीके से भी रख सकते हैं, क्योंकि कपड़े को देख के ही रखना है कि हमारा पूरा ब्लाउज निकल आए। अब देखिए यहाँ पे भी हमने थोड़ा सा अस्तर को ज़्यादा ही काटा है, आधा इंच यहाँ पे बढ़ा के थोड़ा सा ही आधा इंच आधा इंच ही लिया है। तो देखिए आप ध्यान से देखिए, ये नहीं कि आपको इसी के बराबर करना है, थोड़ा आधा इंच यहाँ पे ज़्यादा ले सकते हैं, आरोमल पे ज़्यादा नहीं लें क्योंकि यहाँ पे तो झोल आएगी। अब इसको कपड़े को हमें अच्छे से रखना है संवार के। जब भी हम चालीस चेस्ट की कटिंग करेंगे तो इसको ही रख लेंगे, बस हमें पीछे का पल्लर निकालना है जैसा भी है उसका, तो उसकी लंबाई जैसी है ऐसे ही निकालनी है, और गला भी उसी के हिसाब से, जैसे जिसका ब्लाउज है उसी के हिसाब से बनाना है। लेकिन ये आगे के जो पल्लर है, ये अस्तर है जो हमने कटिंग की है, इसको हम संवार के रख लेंगे। जब भी हम अड़तीस चेस्ट या चालीस चेस्ट की कटिंग करेंगे तो इसको ही रख लेंगे, लेकिन हमें ध्यान देना है कि थोड़ा सा हमें एक इंच बढ़ाना है, और नीचे का जो पल्लर है इसमें भी एक इंच बढ़ाना है, तो फिर आपको ज़्यादा दोबारा दोबारा कटिंग नहीं करनी पड़ेगी। इसको आप अस्तर को संवार के रखें। तो इसको आप पेपर पे भी कटिंग कर सकते हैं, लेकिन मैंने अस्तर इसलिए लिया है कि आपको अच्छे से दिखाई दे। अब जो हमारा इस साड़ी का कपड़ा है इसके ऊपर हम इसको रख लेंगे। यहाँ पे देखिए लेस लगी हुई है, तो लेस को हम निकाल देंगे बाजू के लिए। अगर आप चाहें तो यहाँ पे लेस ना निकालें तो यहाँ से भी बाजू निकाल सकते हैं, लेकिन मैं लेस को निकाल के बाद में भी लगाती हूँ क्योंकि बाजू में सफाई नहीं आएगी। यहाँ पे देखिए झोल आ रही है, तो हमेशा आप लेस को पहले हटा दें और फिर बाजू पे लगाएं। कटिंग करने के बाद उसको जोड़ने के बाद, जैसे मैंने बताया है कटिंग में, देखिए इस तरीके से हम इसको रखेंगे। यहाँ पे आएगा हमारा ये पीछे का पल्लर। एक एक पार्ट हमें अच्छे से रखना है। और यहाँ पे आ जाएगा ये हमारा बगली का तीरा, नीचे का है, और ये ऊपर की कटोरी है, और यहाँ पे नीचे का तीरा है, सबसे नीचे का। तो इस तरीके से हम कटिंग कर लेंगे और इसकी स्टिचिंग मैं आपको बताऊंगी अगली वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट करें। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।